लो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं चैनल टीचर क्यान दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस परकार से आप सालादरपन पोर्टल के माध्यम से एसीपी के लिए आविदन करें स्रिमान निदेशक मोदे माध्यम सिक्ष्या रास्तान विकानेर के द्वारा यादेश निकाला गया है जो दिनांक 27 जुलाई 2020 का है आप दोस्तों इस आदेश को देख सकते हैं एसीपी एवाम इस्ताइकरण परकरणों के सहज एवन तवरित निस्तारण के करम में सालादरपन पोर्टल पर ओनलाइन मोडूल परारहम किये गये हैं तो बहुत से मैं आपको जितने भी एस्ताइकरण के आविधन होंगे वह आपको सालादरपन पोर्टल के मादम से ही ओनलाइन करने होंगे यह दि संसोदन के दोरान पुराना डेटा किसी का डिलिट हो गया है तो वह है मोडूल पर ओनलाइन आविधन पुने करेंगे दोस्तों मैं आपको दिनांक 20 जनौरी 2020 का जो आदेश है वो भी मैं यहां पर दर्शित कर देता हूँ, यह यहां पर दिनांक 20 जनौरी 2020 का जो आदेश था, आप यहां देख सकते हैं इस्ताइकरण के ओन-लाइन आविधन परकिरिया, कुछ इस परकार से यहां रहेगी, अ इस तर पर जो कारिये हैं वो बांटे गए हैं इसके बाद में आश्वाशित के दियर परगती ACP की ओनलाइन आविदन पर किरिया कुछ इस परकार से है आप देख सकते हैं सबसे पहले अधिकारी ACP को क्या करना होगा सबसे पहले स्टाप लोगिन में जाना होगा उसके बाद में ACP के लिए आविदन करना होगा यदि कोई तरूटी रहती है तो पर पतर दस के दवारा उसको संसोधन किया जाएगा कि आपको यहां मोड्यूल पर दरशित करते हुँ सबसे पहले अपने किसी ब्राउजर को ओपन कर लेंगे।突 कर देख चैसे ही है, आप यहां सालतरपन टैप करते हैं। अफ्यज आप सालतरपन.nic.in औ अभी दोस्तो आपको यहाँ पर LOGIN TAPE परदर्शित हो रहा है दोस्तो यहाँ पर उपीश स्कोल जो LOGIN है उनके लिए है कारियले LOGIN के लिए आप यहाँ LOGIN नहीं करेंगे आप स्क्रोल करते होई नीचे के तरफ आजाएंगे यहां आपको option परदर्शित हो रहा है stop window जहां मेरा cursor चल रहा है आप यहां click कर देंगे जैसे ही दोस्तों आप click करते हैं stop login की जो home screen है आपको परदर्शित होगी इसके बाद में आप यहां जो right side corner में बना हुआ stop login tape है इस पर click कर देंगे जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं first यहां जो column है इसके अंदर login ID रहेगी second पर password रहेगा यहां जो third जो option है इसके अंदर आप capture code परदर्शित करेंगे देहान रखें capture code जो है cash sensitive है इसलिए आप capital और small letter जो है उनका विशेश देहान रखेंगे और आप login कर देंगे जैसे ही आप यहां login tape पर click करते हैं आप अपने stop login के अंदर परवेस कर जाते हैं आप दे सकते हैं दोस्तों जैसे ही आप login करते हैं इस परकार का interface आपको यहां show होता है इस तरफ आपको right side corner में आपको अपनी profile परदर्शित होती है name जो है परदर्शित होता है इसके बाद में आप यहां आपको list परदर्शित हो रही है कहीं कहीं employees के इस परकार का menu परदर्शित हो रहा होगा जिसके इंदर list नहीं दिखेगी शिर्फ icon परदर्शित होंगे तो आप यहां यह जो arrow आपको परदर्शित हो रही है यहां मेरा कर्सर चल रहा है दोस्तों आप यहां क्लिक करेंगे नीचे की तरफ एक और लिष्ट ओपन हुई है जिसके अंदर option आपको परदर्शित हो रहा है आप क्लिक कर देंगे जैसे ही आप यहां क्लिक करते हैं दोस्तों स्क्रीन एक बार रिफ्रेश होगा और आपके शामने कुछ इस परकार का इंटरफेस ओपन होगा यहां परकुल दो परकार के option आपके सामने परदर्शित हो रहे हैं फेस्ट यहां जो option है वह है apply for ACP second option है confirmation का इस्ताइकरन का दोस्तों इस्ताइकरन के बारे में अपने बाद में चर्चा करेंगे आज का अपना topic ACP के बारे में है किस परकार से आप apply करें तो आप इसके लिए यहां apply for ACP इसके नीचे जो आपको click hair tape परदर्शित हो रहा है इस पर आप यहां click कर देंगे जैसे ही आप यहां click करते हैं एक नई screen यहां open हो गई है आप देख सकते हैं दोस्तों नया window यहां open हो गया है अभी यहां पर आप teacher basic information आपके सामने यह दी इनके अंदर किसी भी परकार की truth है mismatch है data तो यहां पर आप दोस्तों परपतर 10 में जाएंगे वहां इनके अंदर correction करेंगे विद्याले login के दवारा दोस्तों जैसे ही आप यह चेक कर लेते हैं आप इसके बाद आगे की तरफ आएंगे फैस्ट आप यहां देख सकत है कारिय गरहन ती थी दोस्तों आपकी यहां पहले से बाइडिफॉल्ट शो है आप इसमें यहां कोई correction नहीं कर पाएंगे जो भी आपकी यहां कारिय गरहन रहता है before noon या फिर afternoon आप यहां select कर सकते हैं कर लेंगे इसके बाद में न्यूक्ति आदेश जो upload करना है आप यहा choose file पर click करेंगे मैं यहां आपको upload करके परदर्शित कर देता हूं इसके बाद में दोस्तों आप नीचे की तरफ आएंगे note लगा हुआ है पहले आप note को ध्यान परोग पड़ेंगे यहां आपको जिला इस्तापना समीति है उसके द्वारा जो चैन आदेश जारी हुआ उस है इस्ताइकरन ती थी दोस्तों आप यहां जो कलेंडर आपको परदर्शित हो रहा है आप कलेंडर में से चूज कर लेंगे डेट इसके बाद में इस्ताइकरन आदेश जो है वो आप यहां upload कर देंगे संवर्ग जो है आप यहां जैसे ही क्लिक करते हैं option आपके सामने पर पर दर्सित होते हैं आपका जो भी यहां पर संवर्ग रहता हैं मंत्रालेक अधिनस सेवा राज सेवा बो और दोस्तो आप यहाँ Save tape पर क्लिक कर देंगे जैसे ही दोस्तो आप यहाँ Save tape पर क्लिक करते हैं थोड़ा सा वक्त लगेगा और आपका जो data है वह है यहाँ Save हो जाएगा आप देख सकते हैं दोस्तो data save update successfully आप OK कर देंगे आपकी जो file है यहाँ upload हो चुकी है अभी आप तो रहा है आप यहाँ से अपने document को view कर सकते हैं कोई दूसरा अदेश आपने यहाँ upload कर दिया है तो आप यहाँ वापस choose file करेंगे और choose file के दवारा आप इसको update कर देंगे चलिए दोस्तों अपने आगे चलते हैं आगे की तरफ आप यहाँ देख सकते हैं sectionic योगेता पर पर पतर 10 पर वहां से आप इसके अंदर correction जो है कर सकते हैं पर section के योगेता है यह भी आप यहाँ edit नहीं कर सकते हैं इसके लिए भी आपको जाना रहता है पर पतर 10 पर अब दोस्तों यहाँ आगे option आता है सेवा काल में हुई पदोनतियों का वीवरन यहाँ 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 उनका वीवरन देंगे एक से अधिक हैं तो भी आप यहाँ वीवरन पर दर्सित करेंगे और यह दी अभी तक आपकी कोई पदोनतियों नहीं हुई है तो दोस्तों आप आपके आगे सामने की तरफ एक option है लागू नहीं दोस्तों जब पुराना module था उसके अंदर option नहीं दिया गया था दोस्तों यहाँ मैं screen को थोड़ा सा large कर देता हूं दोस्तों यह दी आपके पदोनेती अभी तक नहीं हुई है कोई भी पदोनेती नहीं हुई है यहाँ तो आप लागू नहीं इस option पर आप यहाँ क्लिक कर देंगे लागू नहीं yes आप यहाँ कर दे मैं आपको यहां परदर्शित कर देता हूं जैसे ही आप करते हैं यहां लागू नहीं आप देख सकते हैं यहां यह जो टेबल थी आपके यहां से हाइड हो चुकी है अभी नेक्ट जो ऑफशन है यह जो पहले जब वो यह पुराना मोडूल था उसके अंदर यह ऑफशन नह ही है और यह दिन नहीं है तो आप यहां पर इसको बलेंक रहने देंगे और आप यहां जो लागू नहीं जो टेब परदर्शित हो रहा है इस पर आप क्लिक कर देंगे तो यह टेबल भी यहां हाइड हो जाता है इसके बाद ओफशन आता है पुंद्रक्षित वेतनमान 2008 ए दोनों का आप यहां देंगे तो जैसे ही आप यहां क्लिक करते हैं वेतनमान पेबेंड आप यहां सेवन्थ के लिए डैस डैस करेंगे ग्रेड पेपे मेट्रिक्स आप यहां जिस भी लेवल में आते हैं यहां सेलक्ट कर लेंगे वेतनमान में विकल्प्त की जो दिनांग था वो परती आप यहां upload कर देंगे मैं यहां आपको dummy form फिल करके बता रहा हूं और आप यहां save कर देंगे जैसे यह आप save करते हैं आप देख सकते हैं यह left side corner के अंदर नीचे की तरफ आपका document upload हो रहा है तो दोस्तों यहां आप देख सकते हैं data save update successfully आप ok कर देंगे pop-up window को आप वापस यहां scroll करते हुए नीचे की तरफ आजाएंगे यहां second कोई है नहीं तो मैं इसको यहां रहने दूंगा यह दिये है मैंने जो fill किया वो गलत हो गया है तो यहां जो delete का आपको tape परदा से तोरा इसके दोरा आप delete भी इसको कर सकते हैं या फिर edit करना चाहें तो इसके दोरा आप edit कर सकते हैं अभी दोस्तों आगे आपके next जो विकल पाता हुआ आता है आवेदित ACP का वीवरण सबसे पहले आप यहां परकार जो है select करेंगे कौन सा आपका ACP है 9, 10, 18, 20, 27, 30 जो भी ACP आपका यहां है आप वो select कर लेंगे इसके बाद में आप यहां day day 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 से यहां 7 है तो मैं 7 सेलक्ट कर दूँगा इसके बाद में दोस्तों आप वितनमान पे बैंड पे लेवल आप यहां सेलक्ट करेंगे डेश डेश रहेगा और दोस्तों यहां पर आप पे मैट्रिक्स जो लेवल है आप वो सेलक्ट कर देंगे जो भी आपका यहां A.C.P. में जो लेवल है वो आप यहां select करेंगे इसके बाद में दोस्तों आपको जिवित संतानों की जो है information provide करवानी रहती है आप देश सकते हैं दिनांग 31-5-2002 तक जिवित बच्चो पुत्र-पुत्रियों की संख्या यहां आपको नाम और जनम्तिती फिल करनी रहती है इसके बाद आपका option रहता है 162-2002 तक जिवित बच्चो पुत्र-पुत्रियों की संख्या आप यहां जो है save करेंगे जैसे ही आप यहां name फिल करते हैं आपको जनम्तिती का जो विकल्प है परदर्सित होने लगेगा आप यहां calendar में से तीती जो है select कर देंगे यहां दोस्तों आपने name फिल कर दिया है अभी आप यहां पर जो save tape आपको परदर्सित हो रहा है सामने की तरफ आप इस पर क्लिक कर देंगे जैसे ही आप save tape पर क्लिक करते हैं विंडो एक बार refresh होगा data save successfully आप विंडो को एक बार pop-up विंडो को ok कर देंगे दोस्तों आप यहां देख सकते हैं एक संतान के आपकी जो detail फिल हो चुकी है दूसरी संतान की भी है आप इस्यक परकार से detail फिल कर लेंगे इसके बाद में आग neighborhood संतान समंदित गोश्णा पत्तर है आप यहां अपनी जो भी file है उसको चूज कर लेंगे और open कर देंगे यहां आपकी file select हो चुकी है इसके बाद मे कार्यवाही सेवकाल के दोरान हुई है या फिर नहीं हुई है यह दि कोई शाशीत डंडा देश आपको दिया गया है तो आप यहां कर देंगे अधरवाइज आप यहां इस टेव को नो रहने देंगे और दोस्तों आप यहां जो विकल्प पर दर्शित हो रहा है अपडेट इस पर आप यहां क्लिक कर देंगे अभी दोस्तों आपने यहां अपडेट कर दिया तो आप यहां देख सकते हैं चूज फाइल के निचे भी है आपका व्यू अटेजमेंट यहां डोकुमेंट अटेज हो चुका है अभी आप यहां फाइनल सब्मिट जो आपको टेप पर पर दर्शित हो रहा है आप इस पर क्लिक कर देंगे जैसे ही दोस्तों आप यहां फाइनल सब्मिट कर देते हैं आपकी सामने पर दर्शित होता है क्या आप इस पर विष्टी को अंतिम रूप से आगे परेशित करना चाहते हैं आप येस कर देंगे अभी दोस्तों आपके इस पर OTP भेज दे गई है यह दिए OTP नहीं आती है तो आपको यहाँ जो SMS का उप्षन पर दर्शित हो रहा है इस पर आप क्लिक करें OTP Resend के लिए Otherwise आप यहाँ OTP जो है एंटर कर देंगे Final Submit जो आपको टेप पर दर्शित हो रहा है आप इस पर क्लिक कर देंगे दोस्तो आपके सामने कुछ इस तरह का पॉप जो है विंडो ओपन होगा Your data is saved आप OK कर देंगे अभी दोस्तो आप यहाँ स्क्रोल करते हुए उपर की तरफ आ जाएंगे और यहाँ आपको जो प्रिंट टेप पर दर्शित हो रहा है आप इस पर क्लिक कर देंगे जैसे ही दोस्तो आप यहाँ क्लिक करते हैं आपके सामने print का option पर दर्शित हो जाएगा आप यहाँ से इसको print ले लेंगे तो दोस्तो इस परकार से आप यहाँ पर इसको apply कर सकते हैं अभी जो आपका यह जो प्रिंटेड फोरम है यह आप यहाँ अपने principle को या फिर परद थेंक्स पर वाचिंग उमीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा है तो आप उसको like, share, subscribe जुरूर करें साथ यह आने वाली bell icon को जुरूर प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली वीडियो को notification आपको मिल सकें ओके बाए